सुप्रभात बाल मित्रों, आप सभी ने कहानी फूटा घड़ा के अंत में पूछी गई पहेली का उत्तर ढूंढ ही लिया होगा। पहेली थी, काला रंग है मेरी शान, सबको मैं देता हूँ ज्ञान, शिक्षक करते मुझ पर काम, नाम बताकर बनो महान। तो इस पहेली का सही उत्तर है ब्लैक बोर्ड, श्यामपट्ट। तो बच्चों, आप लोगों की तरह ही एक बालक था, नाम था राकेश। राकेश यही कुछ बारह तेरह वर्ष का बालक था। वह बहुत आज्ञाकारी और परोपकारी था। वह हमेशा दूसरों की मदद करने के लिए तैयार रहता था। होता यह है कि वह शहर के जिस मोहल्ले में रहता था, बिजली के खंभों पर लगी लाइटें बरसों से खराब पड़ी थी। बार बार कंप्लेंट कराने पर भी कोई उन पर ध्यान नहीं दे रहा था। राकेश अक्सर आने जाने वाले लोगों को अंधेरे के कारण परेशान होते देखता तो उसके दिल में आता कि वो कैसे इस समस्या को दूर करे। इसके लिए जब वह अपने मम्मी पापा और पड़ोसियों से बात करता तो वह इसे प्रशासन की लापरवाही कर कर टाल जाते। काफ़ी समय तक सोच विचार करने के बाद राकेश को एक उपाय सूझा। एक दिन वह अपने गुल्लक में इकट्ठे पैसों से एक लंबा सा बाँस, बिजली का तार और एक बल्ब खरीद लाया और अपने कुछ दोस्तों की मदद से उसे अपने घर के सामने गाड़ कर उस पर बल्ब लगाने लगा। आस पड़ोस के लोगों ने देखा तो पूछा, अरे तुम ये क्या कर रहे हो? तो राकेश ने जवाब दिया, मैं अपने घर के सामने एक बिजली का बल्ब जलाने का प्रयास कर रहा हूँ। पड़ोसियों ने सवाल उठाया, अरे इससे क्या होगा? अगर तुम एक बल्ब लगा भी दोगे तो पूरे मोहल्ले में प्रकाश थोड़े ही होने वाला है। आने जाने वाले लोगों को तो तब भी परेशानी उठानी ही पड़ेगी। राकेश बोला, आपकी बात सही है, पर ऐसा करके मैं कम से कम अपने घर के सामने से जाने वाले लोगों को तो परेशानी से बचा ही लूँगा। और ऐसा कहते हुए उसने एक बल्ब वहाँ टांग दिया। रात को जब बल्ब जला तो बात पूरे मोहल्ले में फैल गई। किसी ने राकेश के इस कदम की खिल्ली उड़ाई तो किसी ने प्रशंसा की। एक दो दिन बीते तो यह क्या, कुछ और घरों के बाहर भी रोशनी नजर आने लगी। फिर क्या था, महीना बीतते बीतते पूरा मोहल्ला प्रकाश से जगमगा उठा।
धीरे धीरे पूरे शहर में यह बात फैल गई। अखबारों ने भी यह खबर प्रमुखता से छापी और अंततः प्रशासन को अपनी गलती का एहसास हुआ। मोहल्ले की स्ट्रीट लाइट्स ठीक करवा दी गई। तो बाल मित्रों, कई बार हम बस इसलिए अच्छे काम को करने में संकोच कर जाते हैं क्योंकि हमें उससे होने वाला बदलाव बहुत छोटा प्रतीत होता है। पर हकीकत में हमारा एक छोटा सा कदम एक बड़ी क्रांति का रूप लेने की ताकत रखता है। हमें हर वो काम करने से नहीं चूकना चाहिए जो हम कर सकते हैं। इस कहानी में भी अगर राकेश के उस कदम की वजह से पूरे मोहल्ले में रोशनी नहीं भी हो पाती तो भी उसका वो कदम उतना ही महान होता जितना कि रोशनी हो जाने पर है। राकेश की तरह हमें भी बदलाव का इंतज़ार नहीं करना चाहिए, बल्कि हमें अपने में वो बदलाव लाना चाहिए जो हम दुनिया में देखना चाहते हैं। तभी हम अंधेरे में रोशनी की किरण फैला सकते हैं। अभी हमारे सामने कई ऐसे कार्य हैं जो करना अपेक्षित है या कहना चाहिए हमें करना ही चाहिए। अब जैसे एक वृक्षारोपण को ही लेते हैं, हम हमें ज़्यादा से ज़्यादा वृक्ष लगाने चाहिए। इसके लिए हमें कहीं बाहर से कुछ खरीदने की आवश्यकता नहीं है। आज हम सभी प्रण ले लें कि हम वर्ष भर में जो भी फल खाएं उसके बीज गुठलियाँ धोकर इकट्ठे करते जाएं। उन्हीं का उपयोग वर्षा ऋतु के समय कर सकते हैं। नीम के पेड़ के नीचे गिरने वाली नीमबोली को एकत्र करके उसको आते जाते खाली पड़ी जगहों पर फेंक सकते हैं। कुछ पेड़ हम बड़े वृक्षों की टहनियों को काट कर उसको भी ज़मीन में लगा दें तो बारिश में वह भी पनप जाते हैं पौधे। तो इसके लिए किसी का इंतज़ार नहीं करना है या ऐसा नहीं सोचना है कि मेरे अकेले के करने से क्या होगा। तो आज ही संकल्प लें कि मैं यथाशक्ति वृक्षारोपण कर प्रकृति का कर्ज उतारूंगी, उतारूंगा। अब बारी है आज की पहेली की। तो पहेली है, एक पेड़ है काली धोती, एक पेड़ है काली धोती, जाड़े में वह हरदम सोती, जाड़े में वह हरदम सोती, गर्मी में वह छाया देती, गर्मी में वह छाया देती, सावन में वह हरदम रोती, सावन में वह हरदम रोती। और इसका उत्तर आपको ढूंढना है, खोजना है और सही उत्तर के साथ मिलते हैं नई मज़ेदार कहानी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद, थैंक यू.